हेलो फ्रेंड्स, मैं Premlata Bhushan, मेरे चैनल का स्वागत है। आज हम रोज एसेंशियल ऑयल बनाना बताएंगे आपको, जो बहुत ही फ़ायदेमंद है, बहुत ही इफेक्टिव है। इसका रिजल्ट बहुत अच्छा आता है फ्रेंड्स और बहुत फ़ायदा करता है स्किन में। बिल्कुल धीमे धीमे से लगाते रहेंगे आप, दो से चार दिन के बाद आपको पता चल जाएगा स्किन बहुत ग्लोइंग ग्लोइंग सी लगने लगती है और बहुत पिंकिश पिंकिश सी, बहुत ही चमक आ जाती है चेहरे में। बहुत फ़ायदा करता है फ्रेंड्स, मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है और आप भी इसे बनाकर लगा कर देखिएगा, आपको बहुत फ़ायदा करेगा, बहुत पसंद आएगा रोज़ एसेंशियल ऑयल फ्रेंड्स। तो पहली बार मेरे वीडियो पे आए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब बिल्कुल फ्री है फ्रेंड्स, सब्सक्राइब करने से मेरी सारे नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेंगी। चलिए चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। मैं इसके मैंने चार से पाँच फूल लिए हैं, इसका मैंने पंखुड़ियाँ निकाल ली हैं और अच्छे से साफ़ कर लिया है। इसकी जो धूल मिट्टी होती है इसे साफ़ कर लेना है। और अब चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें एक कांच की बॉटल चाहिए, कांच की होनी चाहिए बॉटल, बिल्कुल साफ़ होनी चाहिए, क्लीन होनी चाहिए, इसमें कोई गंदगी नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल पानी नहीं होना चाहिए। फ्रेंड्स इसमें हम डालेंगे जैतून का तेल, ऑलिव ऑयल डालेंगे। तो जितनी क्वांटिटी आपको बनाने हैं उस हिसाब से क्वांटिटी लीजिए आप वो जैतून का तेल। तो ये मैंने लिया है, देख सकते हैं पाँच से छः चम्मच होंगी बड़ी चम्मच से। और अब इसमें हम डालेंगे बादाम का तेल। आप इसे टाइटनिंग और वाइटनिंग का भी काम करेगा, तो मैं इसमें लूँगी बादाम का तेल भी डालूँगी थोड़ा सा, आप देख सकते हैं। तो ये है आलमंड ऑयल, जिसे हम डाल देंगे तीन से चार चम्मच, मैंने लगभग तीन से चार चम्मच डालना है। तो मैंने तो मैंने दोनों मिला लिया है तेल, इसमें ऑलिव ऑयल और आलमंड ऑयल। फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा अच्छा इसका रिजल्ट पाने के लिए आप ऑलिव ऑयल और आलमंड तेल से बनाएं। तो आपके पास जो भी हो आप उससे बना सकते हैं, अगर दोनों में से कोई एक हो उससे भी बना सकते हैं आप। और इस फूल को हम इसमें डालेंगे। तो पहले इस फूल को हम अच्छे से इस तरीके से हाथ से तोड़ेंगे, हाथ से हम इस तरीके से मसल लेंगे इसको, जैसे क्रम्बल नहीं करते हैं उसी तरीके से करना है। देखिए इसको करके इस तरीके से डाल देंगे हम इसमें। तो सभी फूल को हम इसी तरीके से तोड़ के पहले मसल लेंगे, इसके अंदर हम डालते जाएंगे। एक चम्मच लेंगे, उससे हम इसे अच्छे से इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए मैंने मिक्स कर लिया है। अब चलिए फ्रेंड्स इसको हम बनाते हैं। इस पानी को हम थोड़ा गर्म होने देंगे। तो फ्रेंड्स देखिए पानी में बॉयल हो चुका है, पानी को पानी उतार लिया गैस से, बहुत खौलने लगा है, पानी उबल गया है। अब इसको हम क्या करेंगे, इसको बंद कर देंगे इस बॉटल को और इसके अंदर डाल देंगे ऐसे। और हम एक टॉवेल लेंगे और टॉवेल से इसको हम ढक देंगे, इस तरीके से ढक देंगे। तो जो इसका गर्म भाप है जल्दी से वह ठंडा नहीं होगा पानी हमारा। तो करीब इसको हम पाँच मिनट के लिए ढक देते हैं, उसके बाद इसको देखेंगे खोल के। फ्रेंड्स पाँच मिनट हो गए हैं, चलिए हम देख लेते हैं कितना कलर इसका चेंज हो गया है ऑयल का। अब इसको हम छान लेंगे।
बहुत अच्छी खुशबू आ रही है फ्रेंड्स। इसको बहुत अच्छे से हम इस तरीके से निकालेंगे इसका ऑयल। फ्रेंड्स इसको फेंकना नहीं है, इसका बहुत ही अच्छा पैक बनाना बताएंगे हम आपको अभी। फ्रेंड्स देखिए हमारा रोज़ एसेंशियल ऑयल तैयार हो गया। इसका कलर कितना चेंज हो गया है, बहुत ही अच्छा हमारा एसेंशियल ऑयल तैयार हुआ है। मैंने क्रीम की कांच की बॉटल ली है, थोड़ी इसमें डाल देंगे हम, और इसमें हम एक पंखुड़ी डाल देंगे गुलाब की इस तरीके से। तो फ्रेंड्स देखिए हमारा बहुत ही अच्छा रोज़ एसेंशियल ऑयल तैयार हो गया है। बहुत देखिए इसकी कलर बिल्कुल चेंज हो गया है, बिल्कुल पिंकिश पिंकिश सा हो गया है। तो इसी तरीके से आप बना कर रखिए और रोज़ इसे लगाइए, रात में सोने से पहले लगा लीजिए और सुबह उठ के देखेंगे बहुत ही अच्छी स्किन रहेगी। आप इसे दिन में भी लगा सकते हैं। बहुत स्किन रूखी हो तो आप इसे दिन में ज़रूर लगाएंगे फ्रेंड्स, क्योंकि ये बहुत जल्दी स्किन में सूख जाता है। देखिए मैंने बहुत ढेर सारा अपने हाथों में लगाया था तो बिल्कुल सूख गया है। कितनी अच्छी चमक आ गई है मेरे हाथों में, शाइनिंग करने लगा है। देखिए इसी तरीके से अगर आप चेहरे में लगाएंगे तो बहुत अच्छा शाइनिंग आएगा, बहुत अच्छी चमक आएगी। धीमे धीमे आपकी स्किन बहुत पिंकिश से हो जाएगी, बहुत अच्छी ग्लोइंग हो जाएगी फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा लगेगा आपका चेहरा। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से आप बनाकर लगाइए रोज़ एसेंशियल ऑयल। इस तरीके से जो गुलाब की पत्तियां बची हुई हैं, इसमें ऑयल लगी हुई है ढेर सारी, इसमें सोक कर लिया है। तो इसमें बादाम का तेल, जैतून का तेल है, इसे हम फेंकेंगे नहीं फ्रेंड्स। इसका हम एक बहुत ही अच्छा फेस पैक बनाना बताएंगे आपको। और इसमें हम लेंगे थोड़ा सा तिल, मेरे पास सफ़ेद तिल है, आप सफ़ेद या काले तिल से बना सकते हैं। इसमें हम डाल देंगे। और इसमें हम डालेंगे दूध। आपके पास कच्चा दूध है तो उसे भी डाल सकते हैं, या फिर आप पके हुए दूध को ठंडा करके डाल सकते हैं। तो इसे हम इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। मेरे पास छोटा सा ब्लेंडिंग जार है, इसको हम डालेंगे। थोड़ा दूध हम और डालेंगे और अब इसे हम पीस लेते हैं, बिल्कुल बारीक पेस्ट बना लेंगे। फ्रेंड्स देखिए मैंने पीस लिया है इसको। तो देखिए बहुत ही अच्छा, बहुत ही बारीक पेस्ट बन गया है। पहले इसे हम बाउल में निकाल लेंगे। इस तरीके से हाथ में या पूरे चेहरे में लगाना है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स लगाने के बाद इसको सूखने देना है। उसके बाद जब सूख जाए तो इसे थोड़ा सा हाथ से इस तरीके से रब करके छुड़ाएं। इसका जो डर्ट होता है, जो गंदगी होती है, साफ़ हो जाएगी और स्किन बहुत ही चमकदार बन जाएगा, बहुत ही अच्छा। उसके बाद आप एसेंशियल ऑयल को लगा सकते हैं चेहरे पर। रोज़ एसेंशियल ऑयल के साथ साथ हमारा फेस स्क्रब या फेस पैक कह सकते हैं आप इसे, बहुत ही अच्छा तैयार हो गया है। तो दो दो चीज़ तैयार हो गया हमारे घर में, बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट आता है फ्रेंड्स। इसको भी आप लगा कर देखिएगा, स्किन में बहुत अच्छी चमक आती है, बहुत फ़ायदा करता है। मैंने लगा के उसके बाद धुल लिया हाथ को और मैंने कुछ भी नहीं लगाया मेरे हाथ में। देखिए बहुत ही साफ और बहुत ही चमकदार बन गया हाथ। तो आप इस तरीके से स्किन में लगाएंगे तो बहुत फ़ायदा करेगा फ्रेंड्स।
तो फ्रेंड्स देखिए हमारा रोज़ एसेंशियल ऑयल बनके तैयार हो गया है। बहुत ही अच्छा एसेंशियल ऑयल बना है फ्रेंड्स। इसे लगाकर मैंने आपको दिखाया, बहुत स्किन चमक आ जाती है, बहुत फ़ायदा करता है। जब भी आप बनाएं फ्रेंड्स एसेंशियल ऑयल इस तरीके से रोज़ एसेंशियल ऑयल, इसमें बादाम का तेल ज़रूर डालें और जैतून का तेल से ही बनाएं तो बहुत फ़ायदा करता है। बहुत स्किन चमक आ जाती है, स्किन धीमे धीमे बहुत टाइटनिंग हो जाती है। और उसके साथ साथ इस तरीके से हमने आयुर्वेदिक पैक भी बताया है आपको, इसे स्क्रब भी कह सकते हैं। तो आप इसे दोनों तरह यूज़ कर सकते हैं, स्क्रब की तरह, पैक की तरह भी। हफ्ते में तीन बार ज़रूर लगाएं, बहुत ही फ़ायदा करेगा फ्रेंड। इससे टाइटनिंग वाइटनिंग हो जाती है, स्किन बहुत ब्राइटनिंग हो जाती है, बहुत ही अच्छा स्किन बहुत पिंकिश पिंकिश सा हो जाता है और दाग धब्बे झाइयाँ सब कुछ खत्म हो जाते हैं। हर टाइप के स्किन के लिए है ये। पिंपल्स भी ख़त्म हो जाते हैं धीमे धीमे, जो पिंपल्स के दाग होते हैं वो भी ख़त्म हो जाते हैं फ्रेंड्स। तो इसे ज़रूर यूज़ करिएगा। इसी तरीके से हम आपके लिए बहुत ही ढेर सारी आयुर्वेदिक चीज़ें लाने वाले हैं फ्रेंड्स। तो आप इस तरीके से लाइक और सब्सक्राइब करते रहिएगा और सब्सक्राइब करने से मेरे सारे नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेंगे। सब्सक्राइब बिल्कुल फ्री है फ्रेंड्स। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.